नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका CGPSC के इस Mains कंसेप्ट सीरीज में। दोस्तों philosophy अभी चल रहा है और philosophy में आज हम पढ़ने वाले हैं उपनिषद के बारे में। तो आज का हेडिंग रहेगा उपनिषद। तो आप भी आज के लिए हेडिंग आप तय कर लीजिए, लिख लीजिए उपनिषद। ठीक, तो आज का हेडिंग है उपनिषद। उपनिषद तो ध्यान रखिएगा, एक्चुअली में ये जो टॉपिक है कुछ इस प्रकार से दिया हुआ है, वेद उपनिषद। इसके बाद जो टॉपिक दिया हुआ है, पहला है लिखा हुआ है ब्रह्म हमारे सिलेबस के अकॉर्डिंग, दूसरा है आत्मा और तीसरा है रीत। ये जो है इस तरीके से आपके सिलेबस में दिया गया है। तो ध्यान रखिएगा, जब वेद और उपनिषद के साथ एक साथ दोनों को दिया है तो हम वेद के हिसाब से तीनों को और उपनिषद के हिसाब से तीनों को, ऐसा नहीं है। देखिएगा, ठीक, वेद के हिसाब से फिर हम ब्रह्म को, आत्मा को और रीत को समझे, उपनिषद के हिसाब से ब्रह्म, आत्मा और रीत को समझे, ऐसा नहीं है। इसका मतलब यह है कि वेद, जो चार वेद है हमारे, उन वेद की शिक्षाओं को किसमें दिया गया है? उपनिषद में। देखिए उपनिषद है क्या? उपनिषद जो है वो एसेंस ऑफ वेदास है, अर्थात वेदों के जो सार है, शिक्षाएं हैं, सार शिक्षाएं, जो एसेंस है, मूलभूत शिक्षाएं, वो सारे मूल शिक्षाएं उपनिषद में है। इसलिए इसको हम क्या कहते हैं? वेदांत कहते हैं। वेद के अंतिम भाग हैं उपनिषद। ठीक है, तो वेद उपनिषद को हम वेद के अंतिम भाग के रूप में भी जानते हैं। तो इस दृष्टिकोण से आप समझिए कि वेदों की शिक्षाएं जो है, एसेंस ऑफ वेदास यहां पर है उपनिषद में, एसेंस ऑफ वेदास, अर्थात वेद की जो भी मूलभूत शिक्षा है, जो बेसिक शिक्षा है, वो सारे का सारा शिक्षा किस में दिया गया है? उपनिषद में। यानी कि एक हिसाब से कहा जाए तो उपनिषद जो है वेद को समझने के लिए, देखिए वेद थोड़ा क्लिष्ट भाषा में है और उसको उस लेवल पे समझना थोड़ा सा कठिन है, तो उसके बाद में जितनी भी टीकाएं लिखी गई हैं, जो अन्य ग्रंथ लिखे गए हैं और जिनका आधार वेद है, ठीक, ध्यान रखिए वो एक्चुअली में उपनिषद है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। उपनिषद, ठीक, शाब्दिक दृष्टि से देखिए इसे हम तीन भाग में बांटते हैं उपनिषद को, उप, नी और सद। इंग्लिश में जो लिखेंगे उसे उप लिखेंगे, नी लिखेंगे और सद लिखेंगे। उप का मतलब होता है नियर बाई, नियर बाई यानी कि निकट, ध्यान रखिएगा, उप मतलब हो गया नियर बाई, निकट। दूसरा हो गया नी, नी का मतलब होता है डिवोटली, डिवोटली का मतलब होता है श्रद्धा। तीसरा होता है सद, सद का मतलब हो गया, ठीक है, सिट डाउन, सिट डाउन अर्थात बैठना। इसका मतलब है कि गुरु के समीप श्रद्धा पूर्वक बैठ के ज्ञान अर्जन करना ही उपनिषद है शाब्दिक दृष्टि से। ठीक है, अगर हम इसे एक्सप्लेन करें तो हम क्या लिखेंगे इसे, हम सिटिंग डाउन, ध्यान रखिएगा, सिटिंग डाउन।
of the discipline discipline near his teacher in devoted manner. आया समझ में? डिवोटेड मैनर में मतलब श्रद्धा भाव से बैठना, ऐसा नहीं बैठना है कि ठीक चलो सर पढ़ाओ सर आज का चैप्टर, ऐसा नहीं है। गुरु के समीप शिष्य को श्रद्धा पूर्वक बैठना है और ज्ञान अर्जन करना है। आजकल के जो टीचर और गुरु, ठीक, या कहना चाहिए शिष्य और गुरु, इन दोनों का रिलेशन ऐसा रिलेशन नहीं था पहले, ठीक है, इस प्रकार का रिलेशन नहीं है, ठीक, एंशिएंट है, ध्यान रखिएगा एंशिएंट टाइम में कुछ आत्मा मतलब आत्मपन था, लगाव था, ठीक है, समझ में आया? उस समय कोई व्यवस्थात्मक चीज नहीं था, ठीक। तो इस प्रकार से क्या प्राप्त करना, शिक्षा प्राप्त करना, ये हो गया इसका शाब्दिक अर्थ। अब देखिएगा हमको पढ़ना है यहाँ पर तीन चीजों के बारे में। पहला है टॉपिक है हमारा ब्रह्म, तो अब हम ले लेते हैं ब्रह्म, ठीक है, पहला हेडिंग लेते हैं ब्रह्म। देखिए ब्रह्म, अब एक एक चीज को समझिए, ब्रह्म जिन चीजों को वेद में एक्सप्लेन किया गया है उसी को थोड़ा सा अच्छे से एक्सप्लेन किया गया है उपनिषद में, और आगे जाके इन्हीं वेदों की शिक्षाओं को, इन्हीं उपनिषद की शिक्षाओं को बाकी लोगों ने अपनाया है। जैसे कि हम आगे बहुत अच्छा विचार हम पढ़ते हैं वेदांत में, ध्यान रखिएगा कि इनका शंकराचार्य का, शंकराचार्य ने कमोबेश वही चीजें कहा है जो उपनिषद में वर्णित है, ठीक, ध्यान रखिएगा, मैं इनकी समानता के बारे में भी आपको बताऊंगा। ब्रह्म, तो इससे पहले जो सेशन गया था ब्रह्म, जिसको मैंने आपको समझाया था, लगभग ब्रह्म ये वही है, ठीक। तो समझिए ब्रह्म है क्या। ब्रह्म एक्चुअली में ये वृह धातु से मिलके बना है, वृह धातु, और इसका अर्थ होता है बढ़ना। क्या होता है बढ़ना? टू ग्रो, टू ग्रो या टू एक्सपेंड, बढ़ना। ब्रह्म जो कि बना है वृह धातु से, वृह का अर्थ क्या हो गया? बढ़ना, ठीक। अर्थात शाब्दिक दृष्टि से ब्रह्म उसे कहते हैं जो हमेशा विस्तार में हो, हमेशा एक्सपेंड करे, हमेशा क्या हो, फैलता जाए, उसी को हम ब्रह्म कहते हैं। तो इसको बस यहीं पर समझ लेना है, यहीं तक रोक देना है, ठीक है। क्यों? क्योंकि हमको इसके शाब्दिक अर्थ को लेके नहीं चलना है। अब देखिएगा, ठीक है, हमको लेके चलना है इसके अन्य अर्थ को। देखिए ब्रह्म को हम, ब्रह्म का जो निर्वचन है, यानी ब्रह्म के बारे में हम डिटरमाइन जब करते हैं तो हम कोई पॉजिटिव चीज के माध्यम से डिटरमाइन नहीं कर सकते, ठीक। जैसे शंकराचार्य ने नेति नेति कहा था, ध्यान रखिएगा, नेति नेति करके उसको मतलब ब्रह्म को एक्सप्लेन किया था, ब्रह्म ये नहीं है, ब्रह्म ये भी नहीं है, इस माध्यम से वो उन्होंने ब्रह्म को ठीक अप्रत्यक्ष रूप से प्रकट किया था। तो हम यहाँ पर फिर से मैं बता रहा हूं कि ब्रह्म को उपनिषद में ठीक डायरेक्टली किसी एक डिफिनेशन में बांधा नहीं गया है, उनकी विशेषताओं के आधार पे, उनके कैरेक्टरिस्टिक्स के आधार पे ठीक ब्रह्म के बारे में बताया गया है। तो हम भी हम उनके ब्रह्म के कैरेक्टरिस्टिक्स को देखते हैं, ठीक, क्या है Brahma, what is mean by Brahma in Upanishad. चलिए देखते हैं ब्रह्म।
ब्रह्म जो है, ये ब्रह्म, ब्रह्म जो है ये परम तत्व है। ठीक, जब आप इसे लिखें तो आप इसको आराम से बताइए, ठीक, the ultimate reality of the universe, ये क्या है? Ultimate reality, the ultimate reality, ठीक, अल्टीमेट रियलिटी ऑफ यूनिवर्स, उसे ही हम ब्रह्म कहते हैं। ब्रह्म जो है, ठीक है, यह जगत का सार है, जगत का सार यानी बेस है, ध्यान रखिएगा, बेस ऑफ वर्ल्ड। अगला कैरेक्टर हम देखें, ठीक, ब्रह्म क्या है? ब्रह्म कालातीत है, कालातीत, ठीक, यानी काल से अतीत है, तीनों काल में, जैसे कि कहते हैं भविष्य काल, भूतकाल और वर्तमान काल। तो पहले हो गया आपका भूतकाल, फिर अभी वर्तमान काल और आगे का भविष्य काल, ठीक। तो कालातीत का मतलब ये काल से अतीत है, समय से परे है। अगला वर्ड अगर आप लिखना चाहें तो समय से परे है, आप इसके समय को, समय की सीमा में इसे आप बांध नहीं सकते। परम तत्व का मतलब हो गया इसके अलावा और कोई तत्व नहीं, यानी कि ये यूनिक है। यूनिक, यूनिक का मतलब जिसके समान कोई और नहीं, जिसके समान और कोई सत्ता नहीं। जैसे अभी हम सत्ता कहते हैं, हम हैं तो हमारे बगल में और कोई है, और कोई है, बराबर की सत्ताएं हैं, समझ में आ रहा है। मगर ब्रह्म के समान, ब्रह्म के बराबर, ब्रह्म के इक्विवेलेंट में कोई और सत्ता को और रियलिटी एग्जिस्ट नहीं करती है, अर्थात ये सुप्रीम एग्जिस्टेंस है, ठीक, अल्टीमेट एग्जिस्टेंस है। दूसरा सार कहने का मतलब ब्रह्म से ही जगत की उत्पत्ति हुई है और वो जगत जो है किसके वजह से है, तो ब्रह्म की वजह से है, इसलिए इसको जगत का सार भी कहा गया है। कालातीत यानी समय से परे है, आप ब्रह्म को समय की सीमा में बांध नहीं सकते। ब्रह्म कब था, कब कितनी आयु का है, कितनी आयु तक रहेगा या कितने वर्षों तक रहेगा, ठीक, ब्रह्म जो इस समय की सीमा से परे है, ठीक है, यही इसके कहने का अर्थ है। नेक्स्ट आप इसे लिख सकते हैं ब्रह्म अनंत है, ध्यान रखिएगा इन्फिनाइट है। इसके कहने का अर्थ यह है कि ब्रह्म का अंत नहीं हो सकता, समय से ही रिलेटेड है, ठीक, कालातीत इसी से रिलेटेड, लेकिन आप इसको एक और पॉइंट के रूप में यहाँ पर डिराइव्ड कर से निकाल सकते हैं। अनंत है, अनंत का मतलब, अनंत का मतलब जिसका एक्सपेंशन जो है, देखिए हम कहाँ पर है, मैं दो बाई दो टाइल्स के ऊपर खड़ा हूँ, समझ में आया, ये दस बाई दस का एक रूम है, तो मेरा एक्सपेंशन ज्यादा से ज्यादा कितना होगा, अगर मैं बिस्तर में भी लेटूंगा तो साढ़े पांच या साढ़े पांच फीट तक का ही एरिया कवर करूंगा लेंथ में, ठीक है, तो यही मेरा एक्सपेंशन है। जहां भी जाऊंगा, ठीक है, एक फीट के एरिया में ही मैं खड़ा होऊंगा, यही मेरा एक्सपेंशन है। ब्रह्म का एक्सपेंशन कहाँ है, कहाँ तक फैला है, क्या ब्रह्म Bilaspur तक है कि रायपुर तक है कि छत्तीसगढ़ है कि भारत तक है कि समुद्र में भी है? तो ब्रह्म का एक्सपेंशन अनंत है, ठीक है, पूरा पृथ्वी के अलावा जितना ब्रह्मांड, जितने आप सोलर सिस्टम, जितने ग्रह, जितने तारे नक्षत्र देख रहे हैं, सभी से परे है, उससे भी कहीं आगे है, इसलिए हम लिखते हैं यहाँ पर ब्रह्म अनंत है, इन्फिनाइट है, ठीक है। नेक्स्ट हम इससे कहेंगे, ठीक, ध्यान रखिएगा, आप इसके बारे में आप एक चीज और कर सकते हैं, ब्रह्म निर्गुण है। निर्गुण के बारे में हम आगे और चर्चा करें, सच्चिदानंद लिख लेते हैं, सच्चिदानंद। ठीक, सच्चिदानंद का मतलब होता है ब्रह्म आनंद स्वरूप है। सच्चिदानंद का मतलब होता है ब्रह्म जो है आनंद स्वरूप है। ठीक है, कुछ तो इसके बारे में हमको बताना पड़ेगा, कैसा है ये स्वरूप, क्या इसका टेस्ट है, किस तरीके से है, ठीक, क्या इसका कलर है। हाँ, तो ब्रह्म आनंद स्वरूप है। ठीक, ब्रह्म की जब आप अनुभूति करोगे तो आपको आनंद की अनुभूति होगी, यानी ब्रह्म जो है वो आनंद से परिपूर्ण है। समझ में आ रहा है ना, ब्रह्म क्या है, आनंद से परिपूर्ण है। तो जिस प्रकार शंकराचार्य ने ब्रह्म के दो रूप बताए थे, एक बताया था कौन सा, एक बताया था सगुण साकार और एक बताया था निर्गुण निराकार। उसी प्रकार यहां पर वही वर्गीकरण देखने को मिलता है उपनिषद के अनुसार। उपनिषद के अनुसार ब्रह्म के भेद या रूप कितने रूप है, दो रूप है। ठीक है, अब इसे हम यहीं पर देख लेते हैं। ठीक, सबसे पहले हम लिखते हैं पर ब्रह्म, पर ब्रह्म, और दूसरा लिखते हैं अपर ब्रह्म, अपर ब्रह्म। देखिए शंकराचार्य के दर्शन को याद कीजिए। ठीक, शंकराचार्य का दर्शन वेदों पर निर्भर था और लगभग शंकराचार्य ने इसी कंसेप्ट को उठाया है। समझ में आ रहा है, पर ब्रह्म अपर ब्रह्म, वहां पर भी ब्रह्म था और एक ईश्वर था, यहां पर भी वही चीज है। ठीक है, शब्द अलग यूज किए गए हैं। ठीक, देखिए ये जो पर ब्रह्म है, पर ब्रह्म, ठीक, ये क्या है, सुप्रीम ब्रह्म है, सुप्रीम ब्रह्म, सुप्रीम ब्रह्म, इसे हम और क्या लिख सकते हैं, ठीक, supreme Brahma is without qualities, without qualities. याद कीजिएगा, शंकराचार्य से तुलना कीजिएगा। Supreme Brahma is without qualities, it means it is निर्गुण ब्रह्म, निर्गुणा, निर्गुण ब्रह्म। ठीक, यानी कि इसे हम निर्गुण ब्रह्म कहेंगे, इसे हम निराकार ब्रह्म कहेंगे। ये निर्गुण है, दिखाई नहीं देता है, निराकार है, दिखाई नहीं देता है, हाथ पैर नहीं है। निर्गुण का मतलब मैं आपको समझा चुका हूं। ठीक, जिसपे हम कुछ विशेष गुणों का आरोपण नहीं करते, ये गुणों से अतीत है। ठीक, ध्यान रखिएगा, गुणातीत है, त्रिगुणातीत है। ठीक है, तो निर्गुण है, निराकार है, अर्थात ये हमको दिखाई नहीं देता। समझ में आ रहा है ना? जैसे कि हम अक्सर भगवान के रूप में जब हम कृष्ण की, राम की बात करते हैं तो उनका रूप हमको दिखाई देता है, ठीक, समझ में आता है। ठीक है, आप मंदिर जाइए आपको दिखाई देगा, तो वह रूप अलग है, ठीक, यह रूप अलग है। इसीलिए इस रूप को ध्यान रखिएगा, पर ब्रह्म भी कहा गया है। ठीक, ध्यान रखिएगा पर ब्रह्म, और यही वह रूप है, ठीक, जो ब्रह्म का वास्तविक स्वरूप है। ब्रह्म का ये क्या है, वास्तविक स्वरूप है।
वास्तविक स्वरूप मतलब ये रियल फॉर्म है ब्रह्म का, ठीक। एक्चुअल में पर ब्रह्म ही ब्रह्म है, पर ब्रह्म ही ब्रह्म है। अब आ जाते हैं अपर ब्रह्म। आप जब इसकी आप तुलना करेंगे तो आप इसको पाएंगे ईश्वर के सक्षम या ईश्वर के समक्ष, ठीक है। तो जो शंकराचार्य के दर्शन में ईश्वर का कंसेप्ट था वही यहीं पर अपर ब्रह्म का कंसेप्ट है, यानी कि सुप्रीम ब्रह्म नहीं है ये, ठीक, ये अपर ब्रह्म है। इसे हम कहेंगे ब्रह्म विदाउट या ब्रह्म, ब्रह्म with Brahma qualified by, qualified by क्या कहेंगे, यूनाइटिंग कंडीशन या लिमिटिंग कंडीशन कहेंगे, लिमिटिंग कंडीशन। ध्यान रखिएगा, ब्रह्म क्वालिफाइड बाय लिमिटिंग कंडीशन, ठीक है, इसे हम कहते हैं सगुण ब्रह्म, सगुण ब्रह्म, ठीक, समझिएगा, सगुण ब्रह्म, ठीक, सगुण ब्रह्म। देखो ये निर्गुण है, विदाउट क्वालिटीज है, वो सगुण है जिसमें कुछ लिमिटेड क्वालिटीज है। समझ में आ रहा है? ईश्वर, मैंने बताया था ना कि ब्रह्म को हम देख नहीं सकते, ब्रह्म का साक्षात्कार प्रारंभिक स्तर पे हम नहीं कर सकते, तो कैसे हम ब्रह्म को प्राप्त करेंगे? तो ब्रह्म ने ही ईश्वर के रूप में अपने आप को अभिव्यक्त किया है। ध्यान रखिएगा, ईश्वर क्या है? सगुण और साकार है। आप यहाँ पर फिर जैसे यहाँ पर हमने सगुण लिखा तो यहाँ पर हम लिख देते हैं साकार, ठीक, अर्थात इसका निश्चित रूप हमको दिखाई देता है। सगुण है, साकार है, इसका निश्चित रूप है, जैसे कि राम का रूप है, कृष्ण का रूप है, शंकर जी का रूप है। अब हम क्या कर सकते हैं मानव, ठीक, जिनका जो क्वालिटीज है, ठीक, सीमित है। देखिए हम क्या कर सकते हैं, हम हमारे में इतनी यानी मनुष्य में इतनी योग्यता नहीं है कि वो निर्गुण निराकार चीज को समझ सके, ठीक है। इसलिए ब्रह्म ने अपने जीव को यानी आत्मा को यानी कि प्राणियों के कल्याण के लिए, ठीक, ईश्वर के रूप में अपने आप को प्रकट किया है। यानी कि जो निर्गुण निराकार था, ठीक, वही सगुण साकार के रूप में प्रकट हुआ है। अब हम क्या करेंगे, उपासना करेंगे, यानी कि ईश्वर उपासना का विषय है, ठीक, ईश्वर क्या है, उपा-, उपासना का विषय। अगला पॉइंट आप यहाँ पर मेंशन करेंगे, ठीक, ये है उपासना का विषय, उपासना का विषय, ठीक, जबकि ये उपासना का विषय नहीं हो सकता, ठीक, ध्यान रखिएगा, ये उपासना का विषय नहीं हो सकता। क्यों? क्योंकि निर्गुण निराकार है। आप जाओगे अगरबत्ती जलाओगे, नारियल फोड़ोगे, किसके सामने फोड़ोगे, कहां पर फोड़ोगे, समझ में आ रहा है ना? तो पर ब्रह्म ये उपासना का विषय नहीं है, वहीं पर अपर ब्रह्म जिसे हम ईश्वर कहते हैं, ये उपासना का विषय है। यही है उपनिषद में दिए गए ब्रह्म का कंसेप्ट, ठीक है, यहां तक आया समझ में। अगला पॉइंट है हमारा आत्मा। चलिए हेडिंग दीजिए आत्मा। आत्मा, आत्मा हो गया। आगे बढ़ते हैं, अब इस आत्मा के बारे में समझ लेते हैं। व्हाट इज मीन्ड बाय आत्मा, ये आत्मा है क्या? तो आत्मा इज इक्वल टू ब्रह्म। उपनिषद में यह कहा गया है आत्मा और ब्रह्म अभिन्न है। देखो थोड़ा दूसरे तरीके से एक्सप्लेन करना किया जाता है, ठीक है। ऐसा भी कहा जा सकता था कि आत्मा ही ब्रह्म है, लेकिन नहीं, ऐसा नहीं कहा गया। यहां पर ऐसा कहा गया है आत्मा ब्रह्म से अभिन्न है, इनडिफरेंस है दोनों में, ठीक। ब्रह्म आत्मा जो है ब्रह्म से इनडिफरेंस है, ठीक, यानी कि आत्मा ब्रह्म से अभिन्न है। अभिन्न का मतलब कि एक ही है, ठीक, लेकिन समझाने का तरीका अलग है। उपनिषद में इसी तरीके से इसको एक्सप्लेन किया गया है, आत्मा ब्रह्म से अभिन्न है। इसका मतलब आप क्या समझ सकते हो कि आत्मा और ब्रह्म दोनों इंटीग्रल है, इंटीग्रेटेड है या इंटीग्रल, ठीक है, एक ही है नहीं कहा गया है। समझ में आ रहा है ना, क्या कहा गया है? अभिन्न है कहा गया है। तो उसी शब्द को आप भी यूज कीजिए। तो आत्मा है क्या, ठीक, क्या है आत्मा, ठीक, तो आत्मा ब्रह्म से अभिन्न है, पहला पॉइंट। दूसरा, आत्मा जो है ये परम तत्व है, ठीक, परम तत्व, चूंकि ब्रह्म परम तत्व था, ठीक है, और ब्रह्म आत्मा अगर अभिन्न है तो हम आत्मा को भी हम क्या कहेंगे, परम तत्व कहेंगे। आत्मा जो है ये मूल चैतन्य है, ध्यान रखिएगा, मूल चैतन्य, ठीक, यानी कि प्योर कॉन्शियसनेस है। इसमें क्या पाया जाता है, प्योर कॉन्शियसनेस, प्योर कॉन्शियसनेस, मूल चैतन्य। देखो चेतना अलग है और मूल चेतना अलग है। हमारे हमारे में चेतना है, चेतना है, हमारे शरीर में जब चेतना है, ठीक, यानी आत्मा है, तब हम हिल रहे हैं, डुल रहे हैं, हमारे हार्डवेयर में वो एक सॉफ्टवेयर है। ये आत्मा और हमारे शरीर की आत्मा में भिन्नता है। हमारे में जीव आत्मा है, ध्यान रखिए, जीव है और ये आत्मा है। आत्मा को ही परमात्मा कहते हैं, ठीक, यानी कि ठीक उपनिषद में जीव और आत्मा में अंतर रखा गया है, ठीक, जिसे हम बोलते हैं हमारे शरीर में आत्मा है, लेकिन यहाँ पर आत्मा के बजाय इसको क्या कहा गया है, जीवात्मा। दोनों का निवास यही है, ठीक, आत्मा का भी निवास यही है और जीव का भी निवास यही है। जीव जो शरीर को संचालयमान करता है और आत्मा, ठीक, जो ब्रह्म का ही एक रूप है। समझिए, यहाँ पर फिर वही बात, बात है कि अंधकार और प्रकाश की तरह आत्मा और जीव एक साथ एक ही जगह पे निवास करते हैं, ये आपको समझना है, ठीक है। मूल चैतन्य है। अगला कैरेक्टर हम देख लेते हैं कि यह क्या है, ज्ञान है। ध्यान रखिएगा, यह ज्ञेय नहीं है, ठीक, ज्ञेय नहीं है, ठीक है, ध्यान रखिएगा, यह ज्ञाता है, लिख लेते हैं, ज्ञाता होता है ना, ज्ञाता और ज्ञेय। जैसे कि यह इतिहास का किताब है और मैं इसका पढ़ने वाला हूँ, ठीक, तो मैं क्या हो गया, ज्ञाता, और ये ज्ञेय, यानी जिस चीज का हम अध्ययन करते हैं, जिस चीज का, उसको हम ज्ञेय कहते हैं, नो आपका नोन कहते हैं, और हम नोवर हैं, ठीक, तो नोन और नोवर ये दो चीजें होती है, ज्ञाता और ज्ञेय, ठीक है। तो जो आत्मा है ये ज्ञाता है, यानी जो ज्ञान प्राप्त होता है वो आत्मा को प्राप्त होता है। समझ में आ रहा है ना? आत्मा मतलब जो कि ब्रह्म का ही रूप है। आया समझ में? ये ज्ञेय नहीं है, ये जानने का विषय नहीं है, आत्मा जानने का विषय नहीं है। ये देखो, विषय को का ज्ञान प्राप्त किया जाता है, जैसे इतिहास, इतिहास एक विषय है, उसका ज्ञान प्राप्त किया जाता है। पर्वत, पहाड़, नदी, वो भी एक विषय है, उसका ज्ञान प्राप्त किया जाता है। ये एक बोर्ड है, इसका ज्ञान प्राप्त किया जाता है, तो ये बोर्ड जानकारी का विषय हो सकता है, लेकिन आ, आत्मा जानकारी का विषय नहीं है। ये ज्ञेय नहीं है, ये ज्ञाता है, नोअर है। ध्यान रखिएगा, ये नोअर है, नोन नहीं है। ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं। ठीक, अब जब हम आगे बढ़ेंगे तो हम इसी चीज को क्या कहेंगे, दो एस्पेक्ट है। ठीक है, अब मैं बता दे रहा हूं, इसको आप डिफाइन कर सकते हो। We see the we see the same reality, we see the same reality is called from the subjective, subjective side. क्या कहेंगे उसे? हम कहेंगे आत्मा कहेंगे। ठीक है, ध्यान रखिएगा, आत्मा। And from objective side, objective side, इसे हम क्या कहेंगे? ठीक, ऑब्जेक्टिव साइड क्या कहेंगे? एज ब्रह्म। सीधा लिख दो, B R A H M A N, ये ब्रह्म। ठीक, यानी दो एस्पेक्ट है। कौन कौन सा एस्पेक्ट? एक एस्पेक्ट हो गया हमारा, ठीक, ध्यान रखिएगा, ऑब्जेक्टिव एस्पेक्ट, और एक हो गया हमारा सब्जेक्टिव एस्पेक्ट। जब हम सब्जेक्टिव एस्पेक्ट से देखते हैं तो ये आत्मा है, और जब इसी को हम ऑब्जेक्टिव एस्पेक्ट से देखेंगे तो यही ब्रह्म है। तो इस प्रकार आत्मा ब्रह्म के साथ समझ लीजिए। जैसे एक सिक्का, हेड क्या है? हेड सिक्का से अलग है क्या? या टेल क्या है? टेल सिक्का से अलग है क्या? नहीं, सिक्के के दो पहलू, एक तरफ से देखोगे तो हेड दिखाई देता है, दूसरे तरफ से देखोगे तो वो टेल दिखाई देता है, है तो वो सिक्का ही। तो उसी प्रकार ब्रह्म एक पहलू से देखते हैं, जब हम पहलू मतलब सब्जेक्टिव, सब्जेक्टिव क्या कहेंगे? देखो, इसको हम कहते हैं वस्तुनिष्ठ। वस्तुनिष्ठ, ऑब्जेक्टिव का मतलब होता है वस्तुनिष्ठ और सब्जेक्टिव का मतलब होता है व्यक्तिनिष्ठ। जब हम व्यक्तिनिष्ठ तरीके से देखते हैं तो हम उसको आत्मा कहते हैं, लेकिन जब हम, हमारी नजरिया, जब हमारा चश्मा जो है वस्तुनिष्ठ तरीके से हो जाता है, साइंटिफिक हो जाता है, तो उसी को ब्रह्म कहते हैं। वही हमको ब्रह्म दिखने लगता है, देखने का नजरिया है। ठीक, मतलब जब आप चश्मा पहनेंगे, सब्जेक्टिव चश्मा, व्यक्तिनिष्ठ चश्मा, तो वही चीज आपको आत्मा दिखाई देगा। जब आपका चश्मा जो है ठीक ऑब्जेक्टिव होगा, ठीक, जब आपका नजरिया ऑब्जेक्टिव होगा, वस्तुनिष्ठ होगा, तो वही आपको ब्रह्म के रूप में दिखाई देगा। है वही हेड एंड टेल, यानी एक ही सिक्के के दो पहलू, एक तरफ हो आप तो वो आपको एक तरीके से वो आपको आत्मा दिखेगा, तो दूसरे तरीके से वो ब्रह्म दिखेगा। आया समझ में? चलिए अब आइए, आत्मा के चार अवस्थाएं होती है, ये भी हम जान लेते हैं। आत्मा की चार अवस्था, आत्मा की चार अवस्था। ये आत्मा वो नहीं है, भूत आत्मा प्रेत आत्मा नहीं है, ध्यान रखिएगा, ठीक। राज में जो मूवी में दिया है या 1920 में दिया है या पुरानी हवेली में जो मिलता है ना आत्मा, ये वो वाली आत्मा नहीं है, ठीक है, ये ब्रह्म वाली आत्मा है। देखो वो भटकता हुआ आत्मा अलग है, कुछ आत्मा हमारे बीच भी रहते हैं, जो जीवित आत्मा रहते हैं उसको आप लोग बोलते हैं ना भटकते हुए आत्मा। कहाँ भटक रहे हो रात के 12 बजे, पीएससी तैयारी करने वाले, ठीक है। तो आत्मा के भी हम चार अवस्था हैं, ये अवस्था बस जान लीजिए। पहली अवस्था है शारीरिक आत्मा, शारीरिक आत्मा, इसको कहते हैं हम बॉडीली सेल्फ, सेल्फ, ठीक। दूसरा है आनुभाविक आत्मा, आनुभाविक आत्मा, इसे हम कहते हैं, ठीक, इंपेरिकल सेल्फ, इंपेरिकल सेल्फ। तीसरा, तीसरा है विश्वातीत आत्मा, विश्वातीत आत्मा, इसे हम कहते हैं, ठीक, ट्रांसीडेंटल, ट्रांसीडेंटल सेल्फ। और नेक्स्ट है हमारा, ठीक, निरपेक्ष आत्मा, ठीक, ध्यान रखिएगा, निरपेक्ष आत्मा यही ब्रह्म है, ध्यान रखिएगा, एब्सोल्यूट, एब्सोल्यूट सेल्फ, यही क्या है, ब्रह्म है, ठीक। अलग अलग अवस्थाएं, ध्यान रखिएगा, यही क्या है, ब्रह्म, ठीक है। तो आत्मा की चार अवस्था, पहला अवस्था शारीरिक आत्मा बॉडीली सेल्फ, दूसरा अनुभाविक आत्मा इंपेरिकल सेल्फ, तीसरा विश्वातीत आत्मा ट्रांसीडेंटल सेल्फ, चौथा निरपेक्ष आत्मा एब्सोल्यूट सेल्फ, ठीक। अभी ये इसको ज्यादा एक्सप्लेन यहाँ पर नहीं कर सकते, वीडियो ज्यादा लंबा चला जाएगा। जब हम और आगे आत्मा की बात करते हैं तो आत्मा की और अलग प्रकार से दूसरे तरीके से देखेंगे तो आत्मा की एक और प्रकार की अवस्था हमको दिखाई देती है, ठीक है। तो आत्मा के और एक बार हम चार अवस्था और पढ़ लेते हैं, ठीक है, एक अलग दृष्टिकोण से, ठीक, ध्यान रखिएगा। यह है जागृत अवस्था, जागृत अवस्था, ध्यान रखिएगा। दूसरी अवस्था है, ठीक है, सुसुप्त अवस्था, सुसुप्त, सुसुप्त अवस्था। तीसरा है स्वप्न अवस्था और चौथा है तुरीय अवस्था। इसे हम इंग्लिश में किस प्रकार से लिखेंगे, ठीक है, इसे इंग्लिश में हम एक एक करके चलते हैं। तुरीय अवस्था को हम ब्लिस कहते हैं, ध्यान रखिएगा, bliss, B L I double S, bliss body, ठीक। स्वप्न अवस्था, स्वप्न अवस्था को हम कहेंगे, क्या कहेंगे स्वप्न के बारे में, क्या कहते हैं, इनलाइटमेंट या इनलाइटेड, ठीक, ध्यान रखिएगा, इनलाइटेड, ठीक, इनलाइटेड ये क्या है, ये इनलाइटेड सोल है, ठीक है। अगला है, ठीक, स्वप्न अवस्था, ये इंटेलेक्चुअल है, इंटेलेक्चुअल। और ये है जागृत अवस्था। जागृत अवस्था को हम क्या कहते हैं, फिजिकल बॉडी, फिजिकल बॉडी। तो ये चार है, ध्यान रखिएगा, जागृत, सुसुप्त, स्वप्न और तुरीय अवस्था, ठीक है। तो जब हम इन चारों को एक्सप्लेन करते हैं, जब हम चीजों को समझते हैं, तो इसके बारे में थोड़ा सा देख लेते हैं। जैसे जागृत अवस्था है, जब जीव विश्व या विश्वानर के रूप में हो, ध्यान रखना, ठीक, विश्व के रूप में, देखो आत्मा है, ठीक, आत्मा का एक विषय होता है बाहर की ओर, एक विषय होता है अंदर की ओर। जब आत्मा का विषय बाहर की ओर हो तो वो किसको देखता है, जगत को देखता है। किसको देखता है, जगत को, विश्व को देखता है। अर्थात जब आत्मा बाहर की ओर देखे तो बाहर उसको क्या दिखाई देगा, विश्व दिखाई देगा, ठीक। अर्थात जागृत आत्मा वह अवस्था है आत्मा की जब उसका विषय बाहर की ओर होता है, ठीक है, यानी बाहर का ज्ञान को प्राप्त करता है, तब उस अवस्था को हम जागृत अवस्था कहते हैं। और इस अवस्था में हमको विश्व का ज्ञान प्राप्त होता है और इसे हम वैश्वानर भी कहते हैं, वैश्वानर भी कहते हैं। ज्यादा डिटेल में नहीं समझा रहा हूं, सिंपली समझा रहा हूं। सुसुप्त अवस्था, ध्यान रखना, सुसुप्त अवस्था, ठीक, ये एक प्रकार की अगली अवस्था है, इनलाइटेड, ठीक, इंटेलेक्चुअल अलग हो गया, ये चेंज कर दो, ये यहां आएगा, ये यहां आएगा, ठीक। सुसुप्त अवस्था ही हमारा इनलाइटेड अवस्था है, ध्यान रखिएगा। और ये हमारा जो स्वप्न अवस्था है, ठीक, ये इंटेलेक्चुअल है, थोड़ा आगे पीछे हो गया, ठीक। क्या होता है सुसुप्त, हम लोग बोलते हैं सुसुप्त अवस्था में चले गए, ठीक है, हम लोग बोलते हैं ना स्वप्न अवस्था में चले गए, ठीक है, लेकिन ऐसे समझने में थोड़ा सा सामान्य रूप से ज्यादा डिफरेंस नहीं दिखाई देता, लेकिन इसमें डिफरेंस है, ठीक। वो डिफरेंस क्या है उसको देख लेते हैं। सुसुप्त अवस्था पहले समझ लेते हैं, ठीक, अलग पेन लेते हैं, ठीक। सुसुप्त अवस्था हम किसे कहते हैं, ठीक, तो सुसुप्त अवस्था वह अवस्था है जब हमारी चेतना प्रज्ञा के स्तर पे हो, ठीक है, क्या हो, प्रज्ञा के स्तर पे हो, उसी को हम सुसुप्त अवस्था कहते हैं, ठीक, ध्यान रखिएगा। अर्थात ये शुद्ध चित्त की अवस्था है, शुद्ध चित्त की अवस्था है सुसुप्त अवस्था, ठीक। एक आती है स्वप्न अवस्था, ठीक है, जब हम देखो ये इसका अपोजिट है, जागृत अवस्था में हमको बाहर के विषय का ज्ञान होता है, सो आपका स्वप्न अवस्था में हमको अंदर के विषय का ज्ञान होता है। स्वप्न कब आता है, जब हम सोए हैं तो अंदर के ही विषय का ज्ञान होता है, जब हमारी आंखें बंद होती है। आंख खुला होगा तो हम जागृत अवस्था में होंगे, हमको फिजिकल वर्ल्ड का ज्ञान होगा, हमको ठीक विश्व का ज्ञान होगा। जब हमारी आंखें बंद होगी तो स्वप्न, आंखें बंद होने पे जो हमको ज्ञान प्राप्त होता है वो हमारा स्वप्न अवस्था है, ठीक है। तो स्वप्न अवस्था किस चीज को कहेंगे, स्वप्न अवस्था यहाँ पर हम इसको लिखेंगे तेजस कहते हैं इसको, हम इसको तेजस अवस्था भी कहते हैं। और इस अवस्था का ज्ञान जो है, ठीक है, ध्यान रखिएगा, आंतरिक विषय का होता है, आंतरिक विषय का होता है। एक होता है तुरीय अवस्था, ध्यान रखना ये सबसे इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तुरीय अवस्था ये आत्मा की वह अवस्था है जब आत्मा जो है ब्रह्म बन जाता है, समझ लीजिए क्या बन जाता है, आत्मा ब्रह्म बन जाता है। तो बस इतना ही डिटेल पे अपन देखते हैं, ठीक। तो ये हो गया हमारा जागृत अवस्था, सुसुप्त अवस्था, स्वप्न अवस्था, तुरीय अवस्था, ठीक है। तो इस पर इसी प्रकार और आगे आपको इस सीरीज में वीडियो मिलते जाएंगे, ठीक है। अगर आपको लग रहा है कि क्लासेस ठीक है तो आइए ऑफलाइन क्लासेस में पार्टिसिपेट कीजिए, इन्हीं चीज़ों को और डिटेल तरीके से पढ़िए। हम यहाँ पर इस सीरीज में कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ों को ही डील करते हुए चलेंगे, ठीक। तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार।
अगर आप चाहते हैं अपने कैरियर को एक नई दिशा देना और सुनहरे भविष्य को साकार करना, तो जुड़िए Competition Community के साथ। आज ही हमारे वेबसाइट के कैरियर पेज पर विजिट करें अथवा डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दिए गए लिंक पर क्लिक करें। हमेशा आपके साथ टीम COCO.